नमस्कार, स्वागत आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। मैं हूँ देवेंद्र त्रिपाठी। आज के सत्र में हम कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों के लिए Social Science के अंतर्गत एक चैप्टर पर बात करेंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और जिसके बारे में बच्चों ने अब तक अपनी पिछली कक्षाओं में काफ़ी कुछ पढ़ा होगा। और हाल ही में देश में चुनाव संपन्न हुए हैं, तो इन चुनावों और इस चुनाव का आज के टॉपिक से क्या संबंध है इसके बारे में भी थोड़ा बहुत समझा होगा। और ये टॉपिक है Outcomes of Democracy, यानी डेमोक्रेसी, लोकतंत्र से हमें क्या मिला है, क्या प्राप्त हुआ है, इस विषय पर चर्चा होगी। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं अशोषिका भदौरिया, जो कि पॉलिटिकल साइंस की लेक्चरर हैं सर्वोदय कन्या विद्यालय दिल्ली सरकार के स्कूल में। मैम, आपका स्वागत है आज के सेशन में।
धन्यवाद, सभी को नमस्कार।
जी मैम हमें पढ़ाएँगी आज का जो पाठ है इसके बारे में और डिटेल में बताएँगी। लेकिन दर्शकों, छात्रों, जैसा कि आप जानते हैं ये इंटरैक्टिव लाइव सेशन है, एक तरफा सिर्फ विशेषज्ञ बात नहीं करते, टीचर बात नहीं करते, बल्कि आप भी अपनी बात रख सकते हैं, अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। इसके लिए आप जिन माध्यमों से हम तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं नोट कर लीजिए। फ़ोन नंबर है double eight double zero double four zero double five nine और ईमेल एड्रेस है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो अगर कुछ सवाल मन में है हमारे विशेषज्ञ से पूछने के लिए तो ज़रूर इन माध्यमों से हम तक लिखिए और हमारे साथ बने रहिए इस सत्र में और जानिए कि डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र के आउटकम्स क्या हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या अर्थ समझते हैं आप डेमोक्रेसी से। तो सबसे पहला जो प्रश्न मेरे दिमाग में आता है दर्शकों की तरफ से, छात्रों की तरफ से, मैं आज के विशेषज्ञ से यही पूछना चाहूँगा कि डेमोक्रेसी से तात्पर्य क्या है, क्या समझते हैं हम?
जी सर।
जी
सर, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट या फिर जनतांत्रिक सरकार एक ऐसी शासन प्रणाली है जहाँ पे प्राइमेसी या प्राथमिकता हम जनता को देते हैं।
जी जी।
जैसे कि नाम से ही विहित है, जनतांत्रिक देश। तो जनतांत्रिक देश में यहाँ पे जो नागरिक होते हैं उनको कई प्रकार के अधिकार मिलते हैं, सिविल लिबर्टीज़ मिलती हैं और ये कहूँ कि राजनीतिक प्रक्रिया में हर एक नागरिक की भागीदारी को इंश्योर करने के लिए व्यवस्थाएँ बनाई जाती हैं। तो इसलिए जनतांत्रिक सरकार एक ऐसी सरकार है जहाँ हर एक नागरिक महत्वपूर्ण है।
जी। तो जनतांत्रिक शासन का अर्थ यही है। जनतांत्रिक के अलावा और क्या-क्या शासन हो सकते हैं इसके बारे में भी आपने कुछ बहुत पढ़ा होगा, थोड़ा बहुत जिक्र मैम भी करेंगी, जिसमें एक राजशाही है, दूसरा इस समय कई देशों में डेमोक्रेसी डिक्टेटरशिप है। तो इन इनके क्या आ, कह सकते हैं कि कमियां हैं, इनकी खामियां क्या हैं सोसाइटी के लिए और डेमोक्रेसी के फ़ायदे क्या हैं, सब जानेंगे। तो आज के चैप्टर के अंतर्गत कौन-कौन से कंपोनेंट कवर करने वाले हैं आप जो बच्चों के लिए ज़रूरी है इस विषय के संदर्भ में?
जी जी। क्लास टेंथ की NCERT बुक को बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया गया है। इसमें जब टॉपिक है Outcomes of Democracy, तो हम हम स्टडी करेंगे कि कैसे एक जनतांत्रिक देश में क्या क्या एक नागरिक को उपलब्ध होता है और क्या हर एक जनतांत्रिक देश आर्थिक रूप से विकसित है? क्या वहाँ हर इंडिविजुअल के अधिकार को प्रिजर्व किया जा रहा है, प्रोटेक्ट किया जा रहा है? और कैसे एक जनतांत्रिक देश हो या एक टोटलिटेरियन रजीम हो, इनके मध्य अंतर क्या है? तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सवाल ये है कि क्या डेमोक्रेसी ही बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है अगर हम तानाशाही से कंपेयर करें तो आंसर होगा हाँ, बिल्कुल। क्यों? क्योंकि जनतांत्रिक देश एक ऐसा देश है जो सभी नागरिकता को एक, एक समान ट्रीट करता है, उनको मौलिक अधिकार के रूप में समानता प्रदान की गई है। यहाँ पे डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल को प्रिजर्व किया गया है। जैसा कि मैंने बताया, यहाँ पे हर एक व्यक्ति जो राजनीतिक अधिकारों की श्रेणी में आते हैं, वन वोट वन मैन, मतलब हर एक व्यक्ति को एक वोट डालने का ही अधिकार है और हर एक वोट की कीमत बिल्कुल बराबर है।
जी।
तो यहाँ पे डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल है, यहाँ पे कोई बड़ा या छोटा नहीं है। साथ ही साथ में यहाँ व्यक्ति को प्राथमिकता दी जाती है। जैसा देख पा रहे हैं, every individual is prioritised which enhances their trust in the system. साथ ही साथ में जो निर्णय लेने वाली प्रक्रिया होती है, जो पॉलिटिकल प्रक्रिया होती है, उसमें भी कहीं ना कहीं नागरिक की एक तरह से इनडायरेक्ट भागीदारी होती है।
जी।
क्योंकि भारत एक रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, तो हमारे ही द्वारा चूज किए गए उम्मीदवार पार्लियामेंट में बैठे होते हैं जो पाँच साल तक हमारे जन कल्याण की बात करते हैं, उसी हिसाब से नीतियां बनाते हैं।
हम्म। जी।
साथ ही साथ में एक जनतांत्रिक देश वह देश होता है जो डिस्प्यूट के रिजोल्यूशन के लिए भी एक तरीका दे। देखिए, समस्याएं तो हर पॉलिटिकल सिस्टम में मिल जाएंगी, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो, तानाशाह देश है, समस्याएं आएंगी, पर समस्याओं को सॉल्व करने के लिए एक शांतिपूर्ण तरीका होता है। जैसे कि एक जनतांत्रिक देश में अगर जनता परेशान है, असंतुष्ट है किन्हीं किन्हीं नीतियों से, तो वो क्या कर सकती है? वो स्ट्राइक कर सकती है, आंदोलन कर सकती है। नई दिल्ली में तो देखा ही होगा आपने कैसे कैंडल मार्च लेकर इंडिया गेट की तरफ मार्च कर देते हैं।
जी।
तो एक माध्यम देता है जनतांत्रिक देश जनता को अपनी बात सरकार तक पहुंचाने में, अनलाइक अदर टोटलिटेरियन रिजीम्स जहां भाषा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है ही नहीं।
जी।
साथ ही साथ में अगर कभी राजनीतिक सिस्टम में जैसे कि आम गलतियां हो जाती हैं तो उन गलतियों को सुधारने का भी मौका दिया जाता है। तो इस तरीके से जनतांत्रिक देश अन्य किसी भी सिस्टम से बेहतर है। जी। Over a hundred countries of the world today claim and practice some kind of democratic politics. उनके पास पूरे फॉर्मल संविधान हैं, वहाँ पर चुनाव होते हैं, राजनीतिक दल भी हैं और साथ ही साथ में जनताओं को वहाँ पे लिबर्टीज या फिर स्वतंत्रताएं भी प्राप्त हैं।
ये वाली जो फीचर्स होते हैं वो किसी भी जनतांत्रिक देश में बहुत कॉमनली फाइंड किए जाते हैं, लेकिन तब भी हर एक देश का जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो डिफरेंट होता है। Democracy is a form of government that provide conditions to achieve the goals, but its citizens who should properly utilize those goals. अब बात हुई है डेमोक्रेसी की, तो बात ये भी करनी चाहिए, क्या डेमोक्रेटिक सरकारें एफिशिएंट हैं? तो मैं बताना चाहूँगी कि जो नॉन डेमोक्रेटिक रूलर्स हैं उनको कोई जवाबदेहता नहीं होती जनता के प्रति, ना ही उनको किसी डेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट करना होता है, ना ही किसी संसद में उनको उनकी जवाबदेहता होती है। तो हम ये कहेंगे ऐसी सरकारें जो नॉन डेमोक्रेटिक हैं वो बहुत जल्दी निर्णय ले पाती हैं, क्योंकि उनकी जवाबदेहता है नहीं। एक व्यक्ति ने बोल दिया तो उसको फिर पूरा करना ही करना है। तो ये लोग डिसीजन क्विक लेते हैं, पर कितने इफेक्टिव लेते हैं ये अपने आप में प्रश्न चिन्ह है। मैं कंपेयर करूं डेमोक्रेसी को, तो डेमोक्रेसी होती ही डेलिब्रेशन से है। यहाँ बिना बातचीत के, बिना बहस किए कभी कोई पॉलिसी लागू कर ही नहीं सकते। तो डेमोक्रेटिक सरकारें वो होती हैं जो बहस के दौरान, चर्चा के द्वारा किसी भी नीति का बेस्ट एस्पेक्ट लेकर आती हैं और फिर इम्प्लीमेंट करती हैं। तो ये प्रोसेस लंबा हो सकता है, परंतु आश्वस्त रहें, जो नीतियां बनेंगी वो जन कल्याण के लिए ही बनेगी।
मतलब इसमें ज़्यादातर जो निष्कर्ष निकल करके आएगा विचार विमर्श से, जो हमारे नीति निर्धारक निर्धारक हैं या कहें कि संसदों सांसद संसद में बैठे हुए हैं या विधानसभाओं में बैठे हुए हैं, उनका जो उद्देश्य रहेगा वो जन कल्याण, क्योंकि एक पक्ष कुछ बातें कहेगा, दूसरे पक्ष कुछ बातें कहेगा और उसका जो निष्कर्ष निकलेगा वो एक नीति और कानून बन करके आएगा।
एब्सोल्युटली। जी सर, बिल्कुल सही कहा आपने।
लेकिन दूसरी तरफ जो आपने इसके अलावा इसके पहले जिसका जिक्र किया डिक्टेटरशिप का, उसमें एक व्यक्ति द्वारा कही गई बात को ही नीति मान लिया जाएगा, मेरा वचन ही है मेरा शासन है ना।
जी जी जी। हाँ, एब्सोल्युटली।
जी,
नॉर्थ कोरिया का उदाहरण आपके सामने है, चीन का उदाहरण आपके सामने है, जहां एक डिक्टेटर की पॉलिसीज पूरे देश पे थोप दी जाती है और जनता का कोई feedback नहीं लिया जाता।
उदाहरण हमारे सामने है। जी जी, जनता उसमें चाहे अनचाहे उसको बाध्य है उसको मानने के लिए।
बाध्य है। जी जी जी।
जी,
फिर अगर हम आ, किताब में ही अगले टॉपिक पे चलें तो वो बताता है कि कैसे एक जनतांत्रिक व्यवस्था एक रिस्पॉन्सिबल, अकाउंटेबल और लेजिटिमेट सरकार को जन्म देती है। तो रिस्पॉन्सिबल कैसे? भाई रिस्पॉन्सिबल ऐसे क्योंकि सही जनतांत्रिक देश वही है जहां पे रेगुलर पाँच साल में चुनाव होंगे ही होंगे। जब चुनाव हर पाँच साल में रेगुलरिटी से संग होंगे तो सत्ता में जो सरकार या राजनीतिक दल है वो इंश्योर करेगा कि उसने जो भी प्रोमिसेस किए हैं वो उनको पूरा करें, जिससे अगले पाँच साल में जब उन्हें पुनः जनता के सामने जाना पड़े तो वो एक पॉजिटिव फेज लेके जा सके कि हमने अपने वादों के अनुरूप कार्य किया, नीतियां बनाई। तो वो एक रिस्पॉन्सिबल अकाउंटेबल सरकार होती है।
अच्छा, नागरिक भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट तरीके से नीतियाँ बनाने में भागीदार होते हैं, है ना। पब्लिक ओपिनियन का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट भूमिका होती है नीति निर्धारण में। तो democracy produce a government that is accountable to the citizens and responsive to the needs and expectations of the citizen. यहाँ मैंने लेजिटिमेट गवर्नमेंट की बात की है, तो सरकार को, जनतांत्रिक सरकार को लेजिटिमेसी किससे मिलती है? वो मिलती है जनता की पब्लिक ओपिनियन से। जनता ने ही तो उसको इलेक्ट करके भेजा है, तो लेजिटिमेसी वहीं से फ्लो होती है। जैसे कि संविधान में भी आप देखेंगे जो हमारी प्रस्तावना है उसके पहले कुछ अक्षर क्या कहते हैं, हम भारत के लोग। तो यहाँ पे सर्वोच्च पावर जनता को है, भारतीय जनता को है। डेमोक्रेसी ये इंश्योर करती है कि जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है वो नॉर्म्स के ऊपर या रूल्स के ऊपर आधारित हो, किसी एक व्यक्ति की मनचाही ना हो, जो संविधान में लिखा है वही रूल्स के रूप में परिवर्तित हो। So a citizen who wants to know if a decision was taken through the correct procedure can find out this information. Citizens can take part in decision making whenever they want. A democratic government is the people's own government. People wish to rule by representatives elected by them and hence this is a legitimate government. तो मैं ही यही जैसे मैंने चर्चा भी की सर कि जहां जनता ही एक्सप्रेस करती है, जनता की राय मैनिफेस्ट हो रही है सरकार के रूप में, तो लेजिटिमेसी तो वहीं से फ्लो हो रही है।
हम्म।
जी
जी, तो अब अगला प्रश्न ये उठता है कि क्या जहाँ पर डेमोक्रेसी है, क्या वहाँ पर आर्थिक विकास ज़्यादा बेहतर है इन अ, अ, अगर हम कंपेयर करें डिक्टेटरशिप से?
जी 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 बहुत ही बढ़िया प्रश्न सर। और बच्चों के दिमाग में भी ये प्रश्न आता होगा कि अगर डेमोक्रेसी इतनी बेहतरीन सरकार है तो वहाँ पे आर्थिक विकास होना चाहिए, सामाजिक विकास होना चाहिए, वहाँ का पॉलिटिकल कल्चर या राजनीतिक संस्कृति बड़ी ही उन्नत होनी चाहिए।
बेहतर होना चाहिए। जी।
तो NCERT बुक में ही दो चार्ट्स दे रखे हैं, दो टैबुलर फॉर्म्स दे रखे हैं, जिसमें उन्होंने कंपेयर किया है कि ऐसे देश जहां जनतांत्रिक सरकार है और वो देश जहां पे तानाशाही है, उनकी ग्रोथ रेट में क्या डिफरेंस है। पर उस पे जाने से पहले हम ये डिस्कस करें कि किसी भी देश के आर्थिक देश को मापने का तरीका क्या है या वो किस पे निर्भर करता है।
हम्म।
तो किसी भी देश का पॉपुलेशन साइज क्या है, उस पे बहुत, जितनी बड़ी ज़्यादा पॉपुलेशन उतनी ही ज़्यादा जिम्मेदारियां सरकार के ऊपर। फिर इस समय वैश्वीकरण के इस युग में ग्लोबल सिचुएशन कैसी चल रही है, हो सकता है मेरे देश की आर्थिक व्यवस्था बड़ी उन्नत हो, परंतु व्यापार तो मुझे बाहर ही करने जाना है, तो अन्य देशों की आर्थिक व्यवस्थाएं का सीधा-सीधा प्रभाव मेरे देश की आर्थिक व्यवस्था पे पड़ता है, क्योंकि हम सारे कनेक्टेड हैं।
जी। जी।
फिर हमें सहयोग कैसा मिल रहा है हमारे साथी देशों के साथ, उस पे भी हमारी आर्थिक विकास डिपेंड करता है। Last but not the least, सरकार का नेचर कैसा है। जैसा आपको पता है भारतीय सरकार एक मिक्स्ड इकोनॉमी को फॉलो करती है, जहां हमने पूंजीवाद तथा साम्यवाद का मिश्रण रखा है, तो हमारी नीतियां उसी के ऊपर बेस्ड होती हैं।
हम्म।
तो किसी भी देश का आर्थिक विकास ये चार इंडिकेटर्स के इर्द गिर्द घूमता है।
लेकिन उसके बावजूद मैं आपको इस चार्ट के द्वारा बताना चाहूँगी कि 1950 से लेकर 2000 तक जो रेट्स ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ रही हैं अलग-अलग देशों में, अगर आप उसको क्लासिफाई करके देखें, कंपेयर करके देखें, देख लेते हैं, जैसे जितनी भी राज प्रजातांत्रिक रजीम्स रही हैं उन पे ग्रोथ रेट कंटिन्यूसली कितना रहा, 3.95। अगर डिक्टेटोरियल रजीम्स या तानाशाही सरकारों की बात करूं तो यहाँ ग्रोथ रेट था 4.42। वो डिक्टेटरशिप सरकारें जो कि गरीब थी, सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़ी हुई थी, उन्होंने भी कहीं ना कहीं आर्थिक डेवलपमेंट कितना अचीव किया, 4.34। और ऐसे देश जो कि जनतांत्रिक थे परंतु सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े हुए थे, उनकी ग्रोथ रेट रही 4.28। तो अगर हम ये इंडिकेटर्स देखें तो हम ये पाएंगे कि कोई बहुत सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है।
जी।
लेकिन कंपेयर करें तानाशाही सरकार में और जनतांत्रिक सरकार में तो हम पाएंगे जनतांत्रिक सरकार के तो बहुत फायदे हैं।
जी, तो ऊपर के दो जो डेमोक्रेटिक और डिक्टेटोरियल रिजीम्स का कंपेयर है 3.95 और 3 4.42, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है जैसा कि आपने कहा।
फोर टू, जी, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल।
तो और, और नीचे अगर हम पुअर कंट्रीज़ और पुअर कंट्रीज़ में कहीं लोकतंत्र है और कहीं तानाशाही है, उन दोनों को कंपेयर करें तो उसमें भी बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, 4.34 और 4.28।
हम्म, जी जी, टू एट, बिल्कुल।
तो इसमें अगर छात्रों से सवाल पूछा जाए कि उनके सामने ऑप्शन हो कि कौन सा शासन पद्धति उनको चुनना चाहिए, तो क्योंकि आर्थिक विकास एक कंपेयर कंपेयर करें तो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में कम है, तो क्या डेमोक्रेसी चुनेंगे या डिक्टेटरशिप चुनेंगे?
हम्म, जी, हम्म। तो सर मैं ये बताना चाहूँगी कि ऐसे देश में अगर वन परसेंट रेट ऑफ ग्रोथ ज़्यादा भी है डिक्टेटरशिप में, तो आप ये देखेंगे वो क्या सस्टेनेबल है, क्या उसमें निरंतरता रहेगी?
हम्म हम्म
ऐसा देश जहां नागरिक को सिविल लिबर्टीज ही नहीं मिल रही हैं, कोई समानताएं नहीं है, अधिकार नहीं है, न्याय की अवधारणा बहुत दूर दूर तक आसपास नहीं है, तो क्या ऐसी आर्थिक विकास सस्टेन कर पाएगा?
जी जी
आंसर रहेगा नहीं।
नहीं।
तो आई थिंक इससे आराम से स्टूडेंट्स अभिप्राय लगा पाएंगे कि democratic government is indeed the best form of government.
और ऐसे में जहाँ पर डिक्टेटरशिप होगी और एक तरफा नतीजे या फैसले लिए जाएंगे, वहाँ पर अचानक कई बार हमने देखे हैं बहुत सारे देशों में जहाँ अचानक क्रांतियाँ होती हैं, आंदोलन उठ खड़े होते हैं, तो इसकी जो विकास दर हम थोड़ा सा ज़्यादा देख भी रहे हैं वो अचानक धराशायी हो जाएगी, सस्टेनेबल नहीं होगी।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, जैसा मैंने कहा सस्टेनेबल नहीं होता है। हमारा पड़ोसी देश इसका बहुत सुंदर एग्जाम्पल है हमारे सामने कि हम लोगों ने साथ में ही स्वतंत्रता हासिल की, संविधान भी लगभग लगभग बनी गए साथ में, लेकिन वहाँ पे कैसे तानाशाही सरकार आती है, वहाँ कितना ऑफन तख्ता पलट होता है।
हम्म हम्म
रीज़न यही है वहाँ पे कि वहाँ पे आर्थिक विकास सस्टेन क्यों नहीं करता, क्योंकि लिबर्टीज नहीं है, स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है।
जी, तो भारत की आज़ादी की बात हुई तो मैं आपसे दो प्रश्न पूछना चाहूँगा यहाँ पर कि दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र इस समय कौन है और दुनिया का सबसे पुराना लोकतांत्रिक देश कौन सा है?
हम्म। जी बिल्कुल। जो पुराना लोकतांत्रिक देश की बात करें तो इसका बहुत सुंदर एग्जाम्पल है अमेरिका, और सबसे सफल लोकतंत्र भी अमेरिका का कहा जाता है।
जी।
पर बिगेस्ट की बात करूं तो आपको पता है जनसंख्या में अभी विश्व में भारत नंबर वन पे है, तो बिगेस्ट डेमोक्रेसी हमारी भारत को प्राप्त होता है स्थान।
हम्म। और लगभग 75 साल से ऊपर हो गए हैं जब से हमारी जो शासन व्यवस्था है वो सस्टेन कर रही है।
जी एब्सोल्युटली सर, बहुत बढ़िया बात कही आपने कि उन्नीस सौ बावन में जो प्रथम आम चुनाव हुआ और 2024 में जो आम चुनाव हुआ, सख्त जो सत्ता का हस्तांतरण था ना वो बहुत पीसफुल रहा है।
हम्म। हम्म। स्मूथ रहा है।
जी, कोई क्रांति नहीं करनी पड़ी, कोई आंदोलन नहीं करना पड़ा, जो पार्टी मेजॉरिटी में आई उसने सत्ता बदल दी और उसको ग्रहण किया।
जी जी
और साथ ही साथ मैं ये बताना चाहूँगी, एक समय ऐसा आया था भारत में जब यहाँ पे आपातकाल लगा था 1975 के वक्त, लेकिन आपातकाल के दौरान भी आपने देखा होगा कि आर्टिकल 21 इंप्लीमेंट हो रहा था, जहाँ पर्सनल दैहिक स्वतंत्रता की बात हो रही थी। तो ऐसी स्थिति में आप देखिए कि देश के ऊपर संकट है, परंतु सिविल लिबर्टीज को कर्टेल नहीं किया जा रहा। इससे बड़ा एग्जाम्पल और क्या होगा कि democracy is the best form of government to live in.
ji. तो डेमो एक तरह से जो इमरजेंसी थी उसमें कई सारे नागरिक अधिकारों को रोक दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद जो है सिविल लिबर्टीज़ को बरकरार रखा गया था।
Ji ji
बहुत अच्छी बात कही आपने कि ये है हमारी डेमोक्रेसी की सुंदरता।
absolutely जी सर, जी सुंदरता, सुंदरता, बिल्कुल सर। अब मैं अगर बात करूं जो कि आपकी टेक्स्ट बुक्स में टॉपिक दे रखा है, economic outcomes of democracy, the relationship of democracy with economic growth and economic inequalities. तो जो डिक्टेटोरियल रेजीम्स होती हैं, तानाशाही रेजीम्स होती हैं, उनका एक स्लाइटली बेटर रिकॉर्ड हो सकता है आर्थिक विकास में, पर अगर if we compare their record only in poor countries, there is virtually no difference. There can be a very high degree of inequality within democracies, and there is often inequality of opportunities available to the poorest sections of the society. जैसा कि मैंने बात की कि आर्थिक विकास होगा परंतु वो सस्टेन नहीं करेगा। तो हम जब डिफरेंसेस को कंपेयर करेंगे तो हम पाएंगे तानाशाही सरकार में और जनतांत्रिक सरकार में जनतांत्रिक सरकार ही बेहतर है। फिर इसके और एडिशनल एडवांटेजेस ये है कि समाज में जो असमानता व्याप्त है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक राजनीतिक असमानताएं, इसको भी दूर करने में डेमोक्रेसी बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाती है। All individuals they have equal weight in electing representatives. जैसा कि मैंने बताया, भारत में कानून का शासन है। कानून का शासन मतलब कानून की निगाहों में सभी लोग बराबर हैं। तो जब सभी बराबर हैं तो सबके वोट का मूल्य भी बराबर है। तो इस तरीके की समानता भारत जैसे देश में ही संभव है।
जी।
साथ ही साथ में, लेकिन इसके बावजूद भी मैं बताऊंगी, कई देशों का उदाहरण है, भारत का स्वयं का उदाहरण है। हम कंपेयर करें कि हमारे देश में भी a small number of ultra rich they enjoy a highly disproportionate share of wealth and incomes, और उनकी टोटल इनकम का जो शेयर होता है वो कंट्री में धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है। जो बॉटम स्ट्रेटा के लोग बाग हैं वो उनकी इनकम का स्केल इतना बेहतर नहीं है, वो डिक्लाइन ही हो रहा है साथ में। तो in actual life democracies they do not appear to be very successful in reducing economic inequalities. तो इस चैप्टर में एक्चुअली जो मूल्यांकन किया गया है वो बिल्कुल वास्तविक तथ्यों पर किया गया है कि हम ये कहते हैं जहाँ जनतंत्र है वहाँ पे आर्थिक विकास होगा, तो ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसी इकोनॉमीज प्रोग्रेसिव हैं।
Sustained.
Yes, they are progressing towards an economic development और जो कि लगातार है, तो ये बेहतर है।
जी। जी, और being a political science lecturer मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा, क्योंकि भारत की जो शासन व्यवस्था है और भारत की जो डेमोक्रेसी है वो कहीं ना कहीं यूएस और यूके से थोड़ा सा प्रेरित है शासन व्यवस्था, लेकिन उन इन दोनों देशों में, चाहे अमेरिका हो या ब्रिटेन, दोनों जगहों पर दो पार्टी पॉलिटिक्स है और हमारे यहाँ मल्टी पार्टी पॉलिटिक्स है।
जी। बिल्कुल। जी।
तो डेमोक्रेसी में अभी तक का जो अध्ययन है पॉलिटिकल साइंस का, उसको लेकर दुनिया भर के शासन व्यवस्था में multi party political system better है या dual party party political system better है शासन के लिए?
हम्म। जी सर, सब बहुत बढ़िया सवाल सर। जैसे आप देखेंगे भारत विभिन्नताओं से भरा हुआ देश है, है ना।
हम्म।
कन्याकुमारी से लेकर जम्मू कश्मीर कन्या से लेकर कन्याकुमारी तक और अरुणाचल प्रदेश से लेकर गुजरात तक भारत एक है और विविधताओं से भरा हुआ है।
हम्म।
तो इन विविधताओं को एक्सप्रेशन देने के लिए भारत के प्रजातंत्र जनतंत्र में रीजनल पार्टीज का विकास हुआ है, क्षेत्रीय दलों का विकास हुआ है और ये क्षेत्रीय दल कहीं ना कहीं रीजनल एस्पिरेशंस को रिफ्लेक्ट करते हैं।
जी।
अगर अमेरिका की बात करूं या यूके की बात करूं तो ऑलमोस्ट वो जो तो बाई पोलर आप बाई पार्टी सिस्टम कह रहे हैं ना, इनके बीच में ही सारी जनता सिमट जाती है।
हम्म।
हमारे देश बहुत भाग्यशाली देश है, हमारे देश का ये यूएसपी है कि यहाँ हर एक एस्पिरेशन को एक मैनिफेस्टेशन मिलता है क्षेत्रीय पार्टियों के द्वारा। और क्षेत्रीय पार्टियों की पार्टीज की जो बढ़ती भूमिका है ना प्रजातंत्र में, अब वो कहीं ना कहीं उनको सेंट्रल पॉलिटिक्स में भी एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त करवा रही है।
जी।
कि मतलब गठबंधन के इस युग में जब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी खुद मेजॉरिटी नहीं उठा पाती तो वो क्षेत्रीय पार्टियों के सहयोग से ही पार्टी बनाती है। तो आप देखेंगे अलग अलग क्षेत्रों के जो क्षेत्रीय मुद्दे थे ना, अब वो राष्ट्रीय पटल पे मैनिफेस्ट होते हैं, इनको फुलफिल करने ही पड़ते हैं।
जी।
तो ये अपने आप में सुंदरता है।
जी। सुंदरता, ये एक बहुत अच्छी चीज़ आपने बताई, लेकिन इससे एक इसके एक जो कमी मुझे नज़र आती है वो ये है कि रिप्रेजेंटेशन ठीक ढंग से नहीं हो पाता।
जी।
होता यह है कि किसी भी एक कंस्टिट्यूंसी में एक कैंडिडेट एक सीट है और वहाँ पर खड़े होते हैं दस कैंडिडेट अलग अलग पार्टियों से, और दस कैंडिडेट में अगर मान लीजिए वहाँ पर total voter turnout fifty to sixty percent रहता है, तो पहली बात तो सिक्सटी परसेंट वोट हुआ किसी पर्टिकुलर रीजन में, फोर्टी परसेंट लोगों ने कम वोट नहीं वोट दिया, और वो जो सिक्सटी परसेंट वोट पड़ा, मान लीजिए छः लाख वोट पड़ा दस की जगह पर, दस लाख वोटर हैं, छः लाख वोट पड़ा, और वो छः लाख वोट डिवाइड हो गया दस लोगों में, और जिसको साठ सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार वोट मिल गए, एक लाख वोट मिल गए, वो जीत गया।
हम्म। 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 हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इस तरह से दस लाख की पॉपुलेशन जहाँ पर है वहाँ पर सिर्फ एक लाख वोट पाने वाला व्यक्ति रिप्रेजेंटेशन कर रहा है हमारे।
जी।
तो उस हिसाब से देखा जाए तो पूरा पूरे डेमोग्राफी का रिप्रेजेंटेशन नहीं है वो।
सर बिल्कुल सही बात है। हम्म। नहीं, बिल्कुल सही बात है। और ये वोटर्स की कमी है सर कि वो वोट करने क्यों नहीं जाते।
जी।
एक वोटर्स की कमी है, दूसरा जो हमारा इलेक्टोरल प्रोसेस है ना सर, वो first past the post system या फिर सर्वाधिक मत पाने वाला विजेता जो हमने भारत में अडॉप्ट कर रखा है।
हम्म। जी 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 जी।
यहाँ पे कोई भी उम्मीदवार वो, हाँ सर, वो वोटों के प्रतिशत से नहीं जीत रहा, वो वोटों की संख्या से जीत रहा है।
क्वालिफाइंग रेंज नहीं है। हाँ, संख्या से जीत रहा है।
जी, कई बार क्लास में मैं ये वाला चुनाव करवाती हूँ बच्चों के बीच में, जिससे उनकी एक समझ बने कि जीतने वाला व्यक्ति शायद एक हज़ार वोट से जीत गया, पर जब मैं टोटल वोट्स काउंट करूंगी तो मैं पाऊंगी सात हज़ार वोट्स तो उसके अगेंस्ट गिरे थे, अगेंस्ट गिरे, तो वो लोकप्रिय उम्मीदवार तो है ही नहीं वो।
जी। हम्म। अगेंस्ट बढ़े थे। एग्जैक्टली है ही नहीं, सेम यही बात मैं कर रहा हूँ।
बिल्कुल। तो सर इतने बड़े देश में ना हम प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन अपना नहीं सकते क्योंकि वो फंक्शनल नहीं हो पाएगा, इसलिए हमने दूसरी चुनाव प्रणाली अपनाई और यही रीज़न है जैसा कि आपने बताया कि कितने वोट्स वेस्ट हो जाते हैं।
जी। जी। जी, चलिए हमारे सेशन का समय समाप्त होने को है। अंत में आप कुछ और टिप्स बच्चों को, क्योंकि दसवीं का जो कक्षा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों को एग्ज़ाम में जाना है, बोर्ड एग्ज़ाम में जाना है, कुछ टिप्स उनको ज़रूर दीजिए Outcomes of Democracy के बारे में।
जी। जी। जी जी। बच्चों मैं आपसे बोलना चाहूँगी कि आपकी बुक में बहुत सारे बॉक्सेस दे रखे हैं, कुछ चार्ट्स दे रखे हैं, कुछ टेबुलर फॉर्म्स दे रखे हैं। अगर आप उनको बारीकी से स्टडी करेंगे ना तो आप इस पूरे चैप्टर को अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ में जो डेमोक्रेटिक आउटकम्स का अगर सवाल पूछा जाएगा तो आप अपनी राय ना निष्पक्ष होकर रखना, बहुत बैलेंस्ड रूप में रखना कि अगर डेमोक्रेसी के कुछ फायदे हैं तो डेमोक्रेसी के कुछ प्रैक्टिकल नुकसान भी हैं, तभी वो एक संतुलित आंसर हो पाएगा।
चलिए, तो उम्मीद करते हैं ये कुछ टिप्स, ये सत्र आप सभी के लिए आपकी कक्षाओं में जो आप ये पाठ पढ़ते हैं उसमें मदद करेगा। साथ ही साथ आपके जब एग्ज़ाम में जाने का समय होगा उस समय भी आपको ये टिप्स काम आएंगे। और लगातार इस तरह से पढ़ते रहिए पॉलिटिकल साइंस और अन्य सब्जेक्ट भी। और आज का सत्र उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए उपयोगी रहा होगा। और इसके लिए मैं अपनी आज की विशेषज्ञ अशोचिका भदौरिया मैम को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा।
धन्यवाद सर।
डिटेल में बात करने के लिए हमारे छात्रों और दर्शकों के साथ।
धन्यवाद।
आप पॉलिटिकल साइंस की लेक्चरर हैं सर्वोदय कन्या विद्यालय दिल्ली सरकार के स्कूल में। और धन्यवाद कहना चाहूँगा आप सभी दर्शकों का भी। आप सभी बने रहिए ई विद्या के साथ। अगला जो सत्र होगा कक्षा नौ के साइंस के विद्यार्थियों के लिए होगा और इसमें टिश्यू विषय पर बात होगी। तो टिश्यू के, के बारे में आप जानना और समझना चाहते हैं, जिज्ञासा रखते हैं, तो कक्षा में जो पढ़ाया जाता है आपकी पुस्तक में जो है उससे थोड़ा हट करके भी चीज़ें यहाँ पर आपको सीखने समझने को मिलती हैं। तो ज़रूर बने रहिए हमारे साथ। दीजिए अनुमति सत्र को समाप्त करने की। एक बार फिर से आप सभी से कहना चाहूँगा कि शिक्षा, जागरूकता और ज्ञान के कार्यक्रमों के लिए ई विद्या का प्लेटफॉर्म आपके लिए सदैव तत्पर है। इसके साथ आप जुड़े रहिए। धन्यवाद।